Hello and Welcome to Teletarkies दोस्तों, बिग बॉस सीजन सोला के घर के अंदर फैमिली वीक के दोराल ऐसा क्या हुआ कि प्रयांका चाहर चौधरी तूट गई और रोती भागी कनफेशन रूम की तरफ क्या कुछ हुआ है चलिए हम आपको बताएंगे पूरी की पूरी खबर इस रिपोर्ट में Teletarkies की लेकिन अगर नहीं किया है अभी तक आपनी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को दबाएं बिग बॉस सीजन सोला के घर के अंदर फैमिली वीक के दोरान पूरी दरह से तूट गई प्रियंका चाहर चौधरी जी हाँ हम आपको बता दें कि फैमिली वीक में सभी कंटेस्टेंट्स के घरवाले आए थे जहां MC स्टैन के लिए उनकी मम्मी आई टीना के लिए भी उनकी मम्मी आई शेव और शालीन की मम्मी आई सुंबुल के बड़े पापा आई निम्रित के पापा आई सुजिता का फियॉंसे आया और अर्चना का भाई आया लेकिन प्रियंका को गले लगाने वाला कोई नहीं आया हर घरवाला इमोशनल था हर घरवाला अपने को लगा कर अपने गले से डो रहा था लेकिन प्रयंका अपने आपको अकेला महसूस कर रही थी जिस वज़े से प्रयंका कन्फेशन रूम में जाकर फूट फूट कर रोई और बिग बॉस से ये कहती वे नजर आएं कि बिग बॉस हमेशा मेरे साथ ही क्यों हमेशा मैं ही डाड़ खाती हूँ वीकेंड के बार पर मेरी ही क्लास लगाई जाती है और आज जब सबके घरवाले आए हैं तो मेरे ही परिवार से कोई नहीं आया क्या मेरा कोई ऐसा दोस तक नहीं मिला आपको जो मेरे लिए इस घर के अंदर आ चाता मैं सच में तूट रही हूँ बिक बॉस मुझे अब कोई ना कोई चाहिए जो मुझे गले लगा सके जो मेरा अपना हो अंकित को गयवे भी इतना टाइम हो चुका है बिक बॉस ये तो मेरे साथ सच में अनफेर हुआ ना वेल दोस्तो बिक बॉस ने तो कुछ नहीं किया लेकिन कहीं ना कहीं प्रयांका जरूर इस बाद से तूट गई है आप क्या कहेंगे हमें कमेंट्स में आप जरूर लिख कर बताएं वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें